हमारा हिमाचल देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं साकिब सुमन और इस वक्त Janta TV पर Avinash Rai Khanna जो कि प्रदेश प्रभारी हैं हिमाचल भारतीय जनता पार्टी के, वो हमारे साथ इस वक्त खुद लाइव जुड़े हुए। बहुत बहुत स्वागत है सर Janta TV पर आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहले तो इस कोरोना काल में आपका स्वास्थ्य किस तरीके से आप अपने आप को ठीक रख रहे हैं, क्या प्रिकॉशन ले रहे हैं?
एक्चुअली मैं भी कोरोना सर्वाइवर हूँ
जी।
और एक डेढ़ महीने तक मैंने भी कोरोना को फेस किया है।
हम्म।
तो मेरा सभी सुनने वालों से निवेदन है कि इस महामारी से जो सरकार की गाइडलाइंस हैं उसको ध्यान में रखते हुए आप सरकार का सहयोग करें और अपने आप को बचाएं। और कोरोना जब दवाई नहीं है आपके पास तो जो प्रिकॉशन है वही आपकी दवाई है। इसलिए मास्क पहनना, हाथ धोना, दूरी बना के रखना, इन सभी बातों को आप ध्यान में रखते हुए आगे बढ़िए और अपने प्रदेश के विकास के लिए अपना योगदान डालिए। इतनी ही बात मुझे कोरोना के ऊपर कहनी है।
इस महामारी से जंग तो आपने जीत लिया है, लेकिन हिमाचल के प्रभारी के तौर पर आपकी नियुक्ति हुई है, एक बहुत बड़ी चुनौती है हिमाचल को संभाल कर रखना, भारतीय जनता पार्टी को वहां संभाल कर रखना और आगे आने वाले दिनों में कई सारे इलेक्शंस इंतजार कर रहे हैं, उस चुनौती से कैसे पार पाएंगे?
<clears throat> सेमीफाइनल की तैयारी तो अब हो गई है।
जी।
सभी पंचायतों के चुनाव, नगर परिषद, नगर पंचायत के चुनाव, फिर कारपोरेशन के चुनाव, उसमें भारतीय जनता पार्टी पूरी जी जान से अपने आप को झोंकेगी और हम डेफिनेटली जो पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक का हमारा एक मैसेज है हमारे देश के नेताओं का, उसमें दो जगह तो हमने अपना कंट्रीब्यूशन डाल दिया, पंचायत में भी और पार्लियामेंट में भी, असेंबली में भी और पार्लियामेंट में भी। अब पंचायत में जो लोकल बॉडी चुनाव है उसमें कंट्रीब्यूशन डालने का मौका हमें आया है। हम लोग डेफिनेटली इस बार बहुत बड़े मतों से भी जीतेंगे और बहुत सारी पंचायतें, नगर परिषद, एमसी और चार की चार जो कारपोरेशन है उसके ऊपर भी हमारा कब्जा होगा, मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं।
इस विश्वास की वजह?
वजह दो है, संगठन और सरकार। केंद्र सरकार के जितने काम हमने किए हैं, उसके बाद राज्य सरकार ने जितने काम किए हैं, उसके बाद संगठन हमारा बूथ तक जो है बना हुआ है, बहत्तर सौ से ऊपर बूथ है। सभी जगह हमारे कार्यकर्ता जो हैं वो आज एक शक्तिशाली संगठन की तरह, वो चट्टान की तरह खड़े हुए हैं। मुझे उन कार्यकर्ताओं के और अपनी सरकार के कामों के ऊपर विश्वास है कि जनता के लिए जो हमने किया है, डेफिनेटली जब हम जनता से कुछ मांगने जाएंगे वो हमें वोट चाहिए, वो जनता जरूर अपना वोट हमें देगी।
3 साल भी पूरे हो रहे हैं, आपको लगता है कि इन 3 साल के कार्यकाल का एक रिजल्ट भी सामने आएगा जब पंचायत के चुनाव के नतीजे सामने आएंगे? इन 3 साल में जनता ने कितना एक्सेप्ट किया है आपको ये भी पता चल जाएगा?
देखिए, ये जो चुनाव होते हैं, ये सरकार के काम के ऊपर मोहर भी होती है।
बिल्कुल।
हम कितना जनता को सेटिस्फाई कर पाए हैं वो जब चुनाव के नतीजे आएंगे उसके बाद आपको पता चल जाएगा।
जी। हम्म।
लेकिन मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि हमारी तैयारी में कोई कमी नहीं है, जनता के सेवा में कोई कमी नहीं है, जनता को अप्रोच करने में भी कोई कमी नहीं रखेंगे। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता, हर कार्यकर्ता, एक एक कार्यकर्ता जो है, एक एक वोटर के पास जाकर उसको अपनी उपलब्धियां, सरकार की उपलब्धियां ये बताएगा। 27 को हमारे 3 साल पूरे होने वाले हैं, उसके लिए भी हम लोग एक भव्य, भव्य कार्यक्रम की तैयारी में जुटे हुए हैं ताकि मैक्सिमम लोगों तक पहुंचकर हम लोग अपना संदेश जो है वो लोगों तक पहुंचा सकें।
हम्म। तीन साल कितना कमाल किया आप लोगों ने?
देखिए, सरकार जो है वो वादे 5 साल के लिए करती है कि हमने 5 साल में ये ये काम करने हैं, लेकिन मुझे आशा है पहला वर्ष हमारा बहुत अच्छा रहा, दूसरा वर्ष बहुत अच्छा रहा, तीसरा वर्ष इसलिए बहुत अच्छा मैं गिनता हूं कि हमें उस दौर से गुजरना पड़ा जब सारा देश, HIMACHALPRADESH उसमें शामिल है, सारी दुनिया एक कोरोना काल में जूझ रही थी। उस समय भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता, और सिर्फ मैं कह सकता हूं गर्व के साथ मेरी ही पार्टी का कार्यकर्ता सड़कों के ऊपर खड़ा होके कोरोना से लड़ भी रहा था और कोरोना के काल में जो मैसेज दिए हमारी पार्टी और सरकार ने उसके ऊपर भी काम कर रहा था, चाहे वो फीड दी नीडी है, चाहे वो माइग्रेंट लेबर है, चाहे वो, अ, बुजुर्गों की देखभाल है, चाहे PM care, CM care fund है, इन सभी के ऊपर कार्यकर्ता ने अपना कंट्रीब्यूशन डाला है। ये हमारा टेस्ट था एक कि हम विपरीत परिस्थिति में भी कैसे अपने आप को जिंदा रख पाएंगे, पॉलिटिकली कैसे जिंदा रख पाएंगे, सेवा के काम में कैसे जिंदा रख पाएंगे, हमने उसको साबित किया है। आज एक ही पार्टी है देश में, भारतीय जनता पार्टी, जिसने कोरोना काल में अपनी जो सेवा के काम है उसमें कोई कमी नहीं आने दी।
विपक्ष का ये एक गंभीर आरोप है कि इस कोरोना काल को डील करने में जयराम सरकार पूरी तरीके से फेल हुई है।
मुझे इस बात का अफसोस है कि जब ऐसे नेता विपदा में भी ऐसे बयान देते हैं। मैं उनसे पूछना चाहता हूं, सरकार ने अपना काम किया, एडवाइजरी जारी की, प्रशासन पूरी तरह मुस्तैदी से काम किया, कार्यकर्ताओं ने काम किया, कांग्रेस ने ऐसा क्या काम किया जिसके कारण वो कोरोना के पीड़ित लोगों को कोई राहत पहुंचाई हो? एक काम भी कांग्रेस गिना दे कि हमने इस एक साल के समय में जो Covid19 का जो पीरियड था उसमें हमारी ये उपलब्धि रही है। सिर्फ आलोचना करना हो सकता है कि उनकी उपलब्धि हो, लेकिन काम करना ये हमारी उपलब्धि है।
ऐसे में अविनाश जी, आपका एक स्टेटमेंट सामने आया था, आपने ये कहा कि HARYANA, हिमाचल में कभी भी सरकार रिपीट नहीं होती है, लेकिन आपने ये कहा कि आप रिपीट करके दिखाएंगे। ये आपका कॉन्फिडेंस कहें इसे या ओवर कॉन्फिडेंस कहें इसे?
देखिए, एक विश्वास होता है संगठन और सरकार दोनों के जब जो पहिए हैं वो बैलेंस्ड वे से चलते हैं।
आपको लगता है कि हिमाचल BJP में सरकार और संगठन में तालमेल है?
और जनता को हम जो रस्सी, बिल्कुल, आप देखिए जब से मैं आया हूं मैंने जो महसूस किया है, मैं मंडल तक की बैठकों को मैंने वर्चुअली लिया है, जो फीडबैक कार्यकर्ताओं ने दिया है उससे मैं पूरा सेटिस्फाइड हूं और हमें और आगे बढ़ना है। इसलिए मैंने जो मैसेज भी दिया है कि हम लोग कांग्रेस मुक्त, कांग्रेस मुक्त बूथ करेंगे। उसका एक कारण है कि आप अगर हमारे बेनिफिशियरीज को देखें तो हर बूथ पर हर वर्ग में हजारों की संख्या में अगर कैलकुलेशन करेंगे तो वो बेनिफिशियरी आ जाएंगे। एक एक स्कीम के सैकड़ों बेनिफिशियरी हैं, जब इकट्ठे होंगे तो वो उनका इतना बड़ा मत हो जाएगा, इतना बड़ा संख्या हो जाएगी कि हमें कांग्रेस को हर बूथ से मुक्त करने का एक मौका जो है वो मिलेगा। कांग्रेस, मैं कह सकता हूं कि इस समय लीडरलेस, इशूलेस, डायरेक्शनलेस पार्टी है और हम एक सक्षम लीडरशिप के नीचे काम कर रहे हैं, चाहे केंद्र हो चाहे सरकार हो। हमारे पास मुद्दे हैं, हमारे पास सही दिशा है, इसलिए कहीं भी विपक्षी दल जो है हमारे सामने टिक नहीं सकते। हमारे काम और हमारी पार्टी, इतना संगठन जो मजबूत है वो
आपकी बात से चलिए मान लीजिए मैंने इत्तेफाक रख भी लिया अविनाश राय जी, लेकिन क्या आपको लगता है कि इंटरनली ऑल is well है हिमाचल BJP में? क्योंकि ज्वाला से विधायक, उनका भी स्टेटमेंट सामने आता है, वो भी पार्टी को लेकर के सवाल उठाते हैं, दूसरे विधायकों को लेकर सवाल उठाते हैं कि उनके विधानसभा क्षेत्र में आकर के जिस तरीके से बयानबाजी या जिस तरीके से काम किया जा रहा है, तो इन सारी चीज़ों को, हालांकि छिटपुट ही हैं, लेकिन फिर भी इन सारी चीज़ों को कैसे आप संतुलित करेंगे?
68 विधानसभा हैं, हम कहीं हारे हैं कहीं जीते हैं। पार्टी ने मान सम्मान दिया है। पार्टी की बात हम पार्टी प्लेटफॉर्म रखें, ऐसा एक पार्टी का पॉलिसी भी है, संविधान भी है, लेकिन हम अनुशासन के साथ कभी भी कोई कंप्रोमाइज नहीं कर सकते। अनुशासनहीनता कितना बड़ा व्यक्ति भी करे, पार्टी सहन नहीं करेगी। और भारतीय जनता पार्टी जो है वो एक अनुशासन को मानने वाली, अनुशासन को मनवाने वाली पार्टी है।
तो आपने कोई संदेश दे दिया है इन तमाम कार्यकर्ता, विधायक, मंत्री, इन सबको आपकी तरफ से कोई संदेश चला गया है कि अनुशासन अगर तोड़ेंगे तो कार्रवाई होगी?
तो मैंने प्रयास, मैंने देखिए, ये तो हमारा मूल मंत्र है। जब कोई भारतीय जनता पार्टी में आता है तो वो समझ के आता है कि मुझे अनुशासन में रहना है। जब वो भारतीय जनता पार्टी में काम करता है वो समझ के आता है कि हम लोग अनुशासन में रह के काम करेंगे। दूसरा मेरा मानना है कि डिस्कशन अपना बात रखना ये बुरी बात नहीं है। हर परिवार में, हर पार्टी में ये एक हेल्दी साइन होता है कि बंदा अपनी बात को रखे, लेकिन वो बात मनभेद में ना बदले, उसके लिए हम लोग प्रयास करते हैं। पार्टी एकजुट होकर अपना प्रदर्शन करेगी, पार्टी एकजुट होकर ये संदेश देगी कि हमें 2022 में अपनी सरकार बनानी है।
और बात रखने का, अविनाश जी, बात रखने का प्लेटफॉर्म क्या होगा? बात रखने का प्लेटफॉर्म क्या होगा?
देखिए, मैं समझता हूं कि हम लोग एक परिवार की पार्टी नहीं है, हम कार्यकर्ता की पार्टी हैं। कार्यकर्ता मंडल से लेकर प्रदेश अध्यक्ष, महामंत्री, संगठन, केंद्रीय नेतृत्व कहीं भी अपनी बात रख सकता है। और हम लोग अगर किसी कार्यकर्ता की जेन्युइन को तकलीफ है उसको हल करने में भी कभी पीछे नहीं हटेंगे।
मीडिया में भी अपनी बात रख सकता है,
कार्यकर्ता जी
मीडिया में भी अपनी बात रख सकता है।
बिल्कुल नहीं, वो नहीं चाहिए कि अपनी बात पार्टी के प्लेटफॉर्म पे ही रखनी चाहिए। मीडिया, देखिए आप लोग हमारे आई ओपनर हैं। कोई बात हम गलत करते हैं, कोई बात जनता सेटिस्फाइड नहीं है, तो मीडिया जो है वो जब बात को आगे लेके आता है तो हम उसको एक्सेप्ट करते हुए अगर हमारी को कमी है उसको दूर करने की कोशिश करते हैं। तो मीडिया और पॉलिटिकल पार्टी, इसमें एक ऐसा संबंध है कि हम आप लोग हमारे जो हैं वो आई ओपनर भी हैं, कई बार आप लोग हमारे गाइड बन के भी काम करते हैं।
जी जी
इसलिए मैं मीडिया से हमेशा अप्रिशिएट करता हूं कि मीडिया द्वारा कही हुई बात, मीडिया द्वारा किया हुआ, दिया हुआ सजेशन हम लोग अपनी डिस्कस, डिस्कस भी करते हैं और अगर कोई उसमें तथ्य होते हैं, अच्छी जानकारी होती है, उसके ऊपर हम एक्शन भी लेते हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अविनाश जी हमसे बातचीत करने के लिए, वक्त निकाला आपने, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो इसी के साथ इस पेशकश में बस इतना।